हेलो जूनियर्स, स्वागत है आपका Kalyani Juniors के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। बेटा हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में coal and petroleum का जो चैप्टर है वो पूरा फिनिश कर लिया था। अपने इस सेशन में हम उसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने वाले हैं, जिससे कि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो और भी ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। ठीक है, तो इस सेशन में हम coal and petroleum के क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, अब मैं इसकी पीडीएफ भी आपको, अ, हमारे टेलीग्राम चैनल Kalyani Juniors करके है उस पर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप उसको ज्वाइन करें। आप पर्सनली मुझे भी इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम है जगजीत सिंह दांगी। ठीक है, तो बिना वक्त गवाए हम क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है। तो what are the advantages of using CNG and LPG as fuels. तो सीएनजी और एलपीजी को हम क्यों यूज़ करते हैं और उसके एडवांटेजेस क्या-क्या हैं, तो चलिए देखते हैं। तो आंसर कह रहा है कि the advantages of using CNG and LPG are they burn with smoke less flame and so does not cause any pollution. मतलब कि जो सीएनजी एंड एलपीजी होते हैं वो स्मोक लेस जलते हैं। ठीक है, कोई भी धुआं कोई भी ऐश नहीं छोड़ते, इसलिए उन्हें क्लीन फ्यूल कहा जाता है। They leave no ash, देखिए मैंने बताया they leave no ash on burning, कोई भी राख नहीं छोड़ते जलने पर, उनकी कैलोरीफिक वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है। और एक और पॉइंट है कि they are easy to handle and convenient to store. मतलब कि जो एलपीजी एंड सीएनजी रहता है, एलपीजी लिक्विड petroleum गैस, जिसे कि जनरली हम अपने घरों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो ईजी टू हैंडल रहता है और काफ़ी कन्वीनियंट रहता है स्टोर करने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो name the petroleum product used for surfacing of roads. तो याद करिए कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में जो लास्ट प्रोडक्ट पढ़ा था petroleum का वो क्या था, बाइटुमिन। ठीक है, तो बाइटुमिन कहाँ यूज़ होता है, तो बाइटुमिन यूज़ होता है जो रोड्स रहते हैं उनकी सरफेसिंग में बाइटुमिन काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा bitumen. Okay, moving to the next question. Next question हमसे कह रहा है कि describe how coal is formed from dead vegetation and what is this process called. तो हमारे प्रीवियस सेशन में मैंने आपको पिक्चर की मदद से बताया था, यहाँ पर मैं आपको थ्योरी दे दूंगा, बात वही है, पूछ रहा है कि कोल कैसे बनता है और कोल बनने की प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए हमने पढ़ा था कि जो प्लांट्स, फर्न्स और फॉरेस्ट वगैरह होते हैं वो बरीड हो जाते हैं। किसके अंदर बरीड हो जाते हैं भाई, तो वो क्या नेचुरल प्रोसेस के थ्रू सॉइल के अंदर बरीड हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा सॉइल उनके ऊपर डिपॉजिट हो जाती है, ठीक है। और over a long period of time क्या होता है, वो कंप्रेस्ड हो जाते हैं, ठीक है। वो कंप्रेस्ड हो जाते हैं तो कुछ कंडीशंस बनती हैं। कौन सी कंडीशंस बनती हैं, तो भाई हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर की कंडीशन बनती हैं। उस हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर से क्या होता है, वो कार्बन एनरिच्ड ऑर्गेनिक मैटर बन जाता है और जो वुड रहती है या जो फॉसिल्स रहते हैं वो किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो कोल में कन्वर्ट हो जाते हैं। और इसी स्लो प्रोसेस को, मतलब कि जो प्रोसेस होती है conversion of wood into coal, इसे हम कार्बनाइजेशन कहते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा स्लो प्रोसेस होती है, इसमें मिलियंस ऑफ ईयर्स भी लग जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, देखिए बच्चों, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कोल हुआ, petroleum हुआ, नेचुरल गैस हुआ, रिफाइनिंग हुआ, सीएनजी हुआ। तो ये जो पॉइंट्स हैं वो इन ब्लैंक्स में कहीं ना कहीं आएंगे और कहाँ आएंगे वही हमको अपने इस सेशन में देखना है, जानना है। वन मार्कर क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार फिल इन द ब्लैंक से और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो हमसे कह रहा है कि fossil fuels are dash dash and dash. तो क्या होते हैं, तो जनरली हमें फॉसिल फ्यूल का एग्जांपल ही देने हैं। तो हमने पढ़ा था कि coal, petroleum एंड जो नेचुरल गैस हैं वो फॉसिल फ्यूल होते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा, fossil fuels are coal, petroleum and natural gas. Okay, second point हमें देखना है कि सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है। तो भाई process of separation of different constituent from petroleum is called. देखिए ये भी वन मार्कर क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अब हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में यही चीज़ डिस्कस की थी कि जो कन्वर्जन होता है वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट को निकालने के लिए और उनको कन्वर्ट करने के लिए डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स में petroleum के, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं रिफाइनिंग। ओके, थर्ड अगर पॉइंट हम देखें तो least polluting fuel for vehicle. तो जो लीस्ट पॉल्यूटिंग फ्यूल है व्हीकल के लिए वो सीएनजी है। और देखिए सीएनजी यहाँ पर लास्ट पॉइंट भी बचा हुआ है, तो आप लोग काफ़ी तेज़ हैं, आपने इसका आंसर पहले ही निकाल लिया होगा सीएनजी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है। तो अगला क्वेश्चन जो है वो ट्रू और फॉल्स के फॉर्म में है, मतलब यहाँ पर आपको एक पॉइंट आएगा और उस पॉइंट को आपको पढ़कर बताना है कि वो सही है वो गलत है। तो देखिए सबसे पहले हम पहला पॉइंट देख लें कि क्या है। तो fossil fuels can be made in the laboratory. तो भाई फॉसिल फ्यूल्स जो होते हैं वो लेबोरेटरी में तो नहीं बनाए जाते, ठीक है। अब लेबोरेटरी में क्यों नहीं बनाए जाते ये हमें कैसे पता चला, तो हमने पढ़ा था कि जो फॉसिल फ्यूल्स हैं वो natural resources में आते हैं, मतलब नेचुरली बनते हैं, वो मैन मेड नहीं होते। तो ये वाला जो है वो फॉल्स हो जाना चाहिए, हो जाना चाहिए ना। देखिए इसका आंसर हो जाएगा false. Moving to the next point, next point कह रहा है हमसे कि CNG is more polluting fuel than petrol.
नहीं भाई, ये बात भी बिल्कुल गलत है। सीएनजी काफ़ी ज़्यादा क्लीन फ्यूल होता है, एलपीजी और सीएनजी, अ, काफ़ी ज़्यादा क्लीन फ्यूल होते हैं, कैलोरीफिक वैल्यू भी इनकी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है और इन्हें हम इसलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि ये लेस पॉल्यूटिंग फ्यूल होते हैं। अब जो पेट्रोल होता है वो थोड़ा पॉल्यूटिंग फ्यूल होता है, हमारे एनवायरनमेंट पॉल्यूशन में भी काफ़ी ज़्यादा इसका रोल रहता है पेट्रोल का, इसलिए हम लोग प्रेफर करते हैं कि पेट्रोल वगैरह का कम यूज़ इसलिए भी करें। एक तो पहली बात तो ये एग्जॉस्टेबल है, मतलब नेचर में ही काफ़ी ज़्यादा कम है, ऊपर से पॉल्यूटिंग भी है, तो हमें इसको तो बचाना ही है, साथ में अपने एनवायरनमेंट को भी तो बचाना है। तो इसलिए जो पेट्रोल है वो पॉल्यूटिंग रहता है, जो कि सीएनजी है वो क्लीन फ्यूल रहता है, पॉल्यूटिंग नहीं रहता। तो ये वाला पॉइंट भी जो है, ये वाला पॉइंट भी फॉल्स हो जाएगा। ओके, थर्ड पॉइंट अगर हम देखें तो coke is an almost pure form of carbon, तो इसका आंसर हो जाएगा यस, क्योंकि जो कोक होता है एक्चुअली में वो प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन होता है, इसका आंसर ट्रू हो जाएगा, ये सही स्टेटमेंट है। और कोल का बाय प्रोडक्ट भी जो है वो कोक हम कह सकते हैं। ठीक है, moving to the next question, coal tar is a mixture of various substances. ठीक है, तो coal tar is a mixture of various substances, ये वाला भी जो स्टेटमेंट है वो ट्रू हो जाएगा। Moving to the next statement, kerosene is not a fossil fuel. तो भाई केरोसिन तो फॉसिल फ्यूल है, तो इसका आंसर फॉल्स होना चाहिए क्योंकि इसमें कह रहा है नहीं है, लेकिन हमें पता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा false. Moving to the next question, next question देखते हैं हमसे क्या कह रहा है। तो कह रहा है explain why fossil fuels are exhaustible natural resources. मतलब कि जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं वो एग्जॉस्टेबल natural resources क्यों हैं? अरे भाई इसलिए हैं क्योंकि वो नेचर में लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है, लिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट है, और अगर हम, हम उनका यूज़ करते हैं, कंटिन्यूअस यूज़ करते हैं, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो ख़त्म हो जाएंगे। इसीलिए फॉसिल फ्यूल्स को इनएग्जॉस्टेबल natural resources कहा जाता है। इतनी सी बात नहीं समझते Kalyani Juniors वाले बच्चों को तो सब पता है, प्रीवियस लेक्चर में सभी पढ़ चुके हैं वो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि describe the characteristics and uses of coke. तो देखिए हमने कोक, कोल टार और कोल गैस तीनों के बारे में पढ़ा था, तीनों कोल के बाय प्रोडक्ट होते हैं। तो इसमें सिर्फ हमें कोक के बारे में बताना है कि कोक कहाँ कहाँ यूज़ होता है। तो कोक के बारे में थोड़ा और जानते हैं कि कोक क्या होता है। तो देखिए coke is 98% pure carbon, it is a tough porous and black substance, it produces a very little smoke. अब अगर हम कोक की यूज़ देखें तो coke is very useful as a fuel, भाई एज अ फ्यूल भी यूज़ होता है। It is a good reducing agent, it is widely used in metallurgical processes to reduce metal from their oxides, मतलब बहुत सारे मेटल्स बनाने में भी जो है इसका यूज़ होता है। स्टील एंड आयरन फॉर्मेशन भी हमने पढ़ा था। और it is use for producing water gas.
तो ये कुछ यूजेज हैं कोक के। और जो कोक होता है वो, वो अप्रोक्स 98% का होता है, प्योर फॉर्म होता है कार्बन का, कोल का। Moving to the next question. Next question हमसे पूछ रहा है कि explain the process of formation of petroleum. भाई अभी पीछे हमने कोल की प्रोसेस बताई कि कोल कैसे बनता है, अब इसमें हमें बताना है कि जो petroleum की प्रोसेस है, petroleum कैसे बनता है। तो हम लोग कवर कर चुके हैं अपने प्रीवियस सेशन में, पर यहाँ बुकिश नॉलेज में लिखा हुआ है तो कैसे बनता है। तो petroleum is formed by burial of aquatic plants and animals. ठीक है, जो एक्वाटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं वो बरीड हो जाते हैं, किसके अंदर, उनके ऊपर सॉइल और वाटर काफ़ी ज़्यादा डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की वजह से वो क्या होते हैं, वो नेचुरल गैस और petroleum में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, स्लोली कन्वर्टेड इनटू petroleum. तो पेट्रोल कैसे बनता है वो हमने अपने प्रीवियस सेशन में देखा था। यहाँ पर आपको थ्योरी दी हुई है कि कैसे बनता है, तो आपने अगर नहीं देखा है तो मेरा प्रीवियस लेक्चर जाकर देखें। और यहाँ पर भी मैंने आपको बता दिया कि कैसे petroleum बनता है, कैसे जो एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं वो सी के बॉटम पर डिपॉजिट हो जाते हैं, उनके ऊपर स्टोन्स और सॉइल के लिए की लेयर डिपॉजिट होती है, और एक टाइम ऐसा आता है कि वो लेयर बहुत ज़्यादा मोटी हो जाती है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जो नीचे के फॉसिल फ्यूल्स या डेड ऑर्गेनिज्म रहते हैं उन पर पड़ता है। जब पड़ता है तो वो नेचुरल गैस और petroleum में कन्वर्ट हो जाते हैं। बहुत सिंपल प्रोसेस है दोनों, petroleum और, अ, कोल कैसे बनता है, दोनों काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, तो आपको परेशान होने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बस आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं कि एक्चुअली में होता क्या है। भाई यहाँ पर सारे क्वेश्चंस ख़त्म हो चुके हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर काफ़ी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आपको अगर इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो आप Kalyani Juniors टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।